Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan Bangladesh से सीधा आई है रिपोर्ट। आइए इस वीडियो में आपको बताता हूं कि आखिरकार क्या रिपोर्ट आई है, किस तरीके से बम्पर फाड़ कमाई कर डाली है हमारे भाईजान ने, यानी कि सलमान साहब की फिल्म किसी का भाई किसी की जान ने, जो कि हिंदुस्तान में 100 करोड़ कमाकर आगे बढ़ गई। नमस्कार, आप देख रहे हैं चैनल Telly Khazana. चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आप लोगों ने मेरा नया चैनल राहुल भोज कॉमेडी अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया है। कमेंट सेक्शन में लिंक पेस्ट कर दिया है यारो, जाओ जाकर वहां पे ढेर सारा प्यार बरसाओ। तो चलिए दोस्तों, अब बात कर लेते हैं कि आखिरकार क्या है माजरा। ये माजरा कुछ ऐसा है जो कि मुझे सीधा बांग्लादेश से मिला है। जी हां दोस्तों, बांग्लादेश Boxoffice की रिपोर्ट मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं। तो सबसे पहले आपको बता दूं तो पहले ही दिन भाई की इस फिल्म ने बवाल कर दिया। वहां पे 2 लाख कमाए हैं बांग्लादेशी। जी हां दोस्तों, बांग्लादेशी जो रुपया होता है उसमें 2 लाख रुपए कमाए हैं। अगर मैं इसे इंडिया की अगर बात करूं तो इट्स 1.51 लैक्स इंडिया में, क्योंकि ऑब्वियसली बात है रुपया की बहुत ज्यादा रुपया, हमारा जो, हमारी जो करेंसी है वो हाई है, और ऐसे में बांग्लादेश के मुकाबले जो है यहाँ पे बहुत ज्यादा नहीं है, ठीक ठाक है, लेकिन बांग्लादेश में 2 लाख कमाई है, which is very good. आप लोगों को बताना चाहता हूं किसी का भाई किसी की जान जो है बांग्लादेश में तकरीबन 43 स्क्रीन्स में रिलीज होती है। मैंने आपको बताया था कि अगर, अ, बांग्लादेश में ये फिल्म जो है 3-4 करोड़, 5 करोड़, 7 करोड़ या 10 करोड़ या फिर लगा लीजिए प-, 55-60 करोड़ भी कमाती है तो वो बहुत बड़ी बात है, क्योंकि बांग्लादेश में बहुत लिमिटेड स्क्रीन स्पेस पे रिलीज हुई है और वहां पे ज्यादातर जो है स्क्रीन स्पेस बहुत ज्यादा लिमिटेड है, इतना सिनेमा का स्कोप नहीं है। तो ऐसे में दोस्तों बांग्लादेश की अगर बात करें तो यहां पर 1.51 कमाना, बट अगर मैं इस चीज को पठान के साथ कंपेयर करूं, क्योंकि आपको तो पता ही है पठान भी रिलीज हो चुकी है वहां पे, और पठान अभी ये किसके दौरान रिलीज हुई थी आपको याद होगा, मैंने जून में बात बताई थी आपको, जून, जून के आसपास रिलीज हुई थी। तो वहां पर इसने ये 41 स्क्रीन स्पेस पर रिलीज हुई थी। अभी 2 स्क्रीन स्पेस बढ़कर जो है आई है, यानी कि किसी का भाई किसी की जान, वहां पे 41 में ही हुई थी मात्र स्क्रीन में, और डे 1 में 19.13 लैक्स का बिजनेस कर दिया था, which means कहीं ना कहीं भाई की फिल्म ने कम बिजनेस किया है, बट अच्छा है क्योंकि लोग पसंद कर रहे हैं फिल्म को, देख रहे हैं, जा रहे हैं, एंजॉय कर रहे हैं। और ऑफकोर्स जिस तरीके से गाने हैं, जो वहां पे भाई के डायलॉग्स हैं या गीता का रेफरेंस है, वो बहुत ज्यादा जबरदस्त है। ओवर एंड ऑल इस फिल्म को जो है दोस्तों आपको बता दूं तो वहां पे मिक्स्ड रिस्पॉन्स भी मिल रहा है, negative word of mouth publicity नहीं है और, अ, मिक्स्ड है, मतलब ओके ओके है। पठान को बहुत अच्छा वर्ड ऑफ माउथ मिला था वहां पे और पठान ने बहुत अच्छा कमाई करी थी, लेकिन ठीक है अभी अपना अपने लक है। अब देखते हैं कि भाई की टाइगर 3 क्या धमाल मचाती है वहां पे, ये देखना इंटरेस्टिंग रहेगा। अगर हिंदुस्तान में फिल्म जो है अक्टूबर में रिलीज हो रही है तो डेफिनेटली नए साल में 2024 में टाइगर 3 वहां पर रिलीज होगी। तो जो भी रिपोर्ट आएगी मैं आपको जरूर बताऊंगा, आपको बस बने रहना है, ठीक है। Bye bye.